तो गाइज ये है BA 1st year के फ़र्स्ट सेमेस्टर का एजुकेशन यानी शिक्षा शास्त्र का पूरा का पूरा मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर, जो भी हमारे इस बार 2023 और 24 के सेशन में जो हमारे छात्र BA 1st semester की परीक्षा देने वाले हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि भाई फ़र्स्ट सेमेस्टर वाले छात्र नए आए हैं, उनको नहीं मालूम होता है कि क्वेश्चन पेपर किस प्रकार का होता है और किस किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं परीक्षा में, ठीक है, और कौन-कौन से उनको प्रश्न तैयार करना है। तो आज की इस वीडियो हम आपको पूरा का पूरा मॉडल पेपर भी दिखाएंगे, किस प्रकार का मॉडल पेपर परीक्षा में पूछा जाएगा 2023 और 24 के सेशन में, और उसमें क्वेश्चन कौन-कौन से आएंगे और कौन-कौन से आपको तैयार करना है। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, पूरी की पूरी वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। वो सारे क्वेश्चन बताऊंगा और उसके उत्तर भी बताऊंगा, और कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो टॉप लेवल के हैं उनको भी बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सब्जेक्ट देख लीजिए आपका एजुकेशन है, ठीक है, ओके। और प्रश्न पत्र का नाम है कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क ऑफ एजुकेशन, ये है प्रश्न पत्र का नाम। ये भारत के सभी यूनिवर्सिटी के छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है जिनका प्रश्न पत्र, ठीक है, कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क ऑफ एजुकेशन है, ठीक है। पूर्णांक आपका 75 नंबर का है, ठीक है। अलग अलग यूनिवर्सिटी में अलग अलग हो सकता है। 3 घंटे का समय है, ये भी समय में भी परिवर्तन हो सकता है। 3 प्रकार के अक्सर प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। इस प्रकार का कुछ मॉडल पेपर होता है, ठीक है, देख लीजिए पूरा का पूरा, ओके। पेपर कुछ इस प्रकार का होगा, उसमें पहले तो आपको अति लघुत्तरीय क्वेश्चन दिए जाएंगे, उसके बाद लघुत्तरीय क्वेश्चन दिए जाएंगे, उसके बाद आपको दिए जाएंगे दीर्घ उत्तरीय। तो सबसे पहले हम आ जाते हैं अति लघुत्तरीय में। अति लघुत्तरीय में आपको प्रति प्रश्न के लिए आपको 2 नंबर दिए जाते हैं, ठीक है। तो अति लघुत्तरीय का पहला प्रश्न जानते हैं, लिखा है कि शिक्षा की परिभाषा दीजिए, तो आपको इसका उत्तर लिखना होगा, ठीक है। तो चलिए इसके बारे में जानते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान से सुनेंगे इसका उत्तर, ओके। चलिए, और इस बात को ध्यान रखेंगे आप सभी कि जो जो मैं बता रहा हूँ, आप लोग पहले तो एक, अ, वीडियो को पॉज करके आप लोग एक नोटबुक ले लीजिए, कॉपी पेन ले लीजिए, जो जो मैं प्रश्न बता रहा हूँ उनको नोट कर लीजिएगा, इनको जो जरूर तैयार करके जाइएगा, परीक्षा में आपके पक्का आएंगे ही आएंगे। क्लियर? तो सबसे पहले शिक्षा की परिभाषा यानी कि एजुकेशन की परिभाषा बताइए भैया। तो शिक्षा का सिंपल सा अर्थ बोला जाए तो शिक्षा शब्द का अर्थ है सीखने सिखाने की क्रिया, यानी कि शिक्षा का जो शाब्दिक अर्थ है, परिभाषा है, इसको कहा जाता है सीखने और सिखाने की जो प्रक्रिया होती है, जो क्रिया होती है, उसे ही शिक्षा कहा जाता है, ठीक है। और एक और छोटी सी मैं इसी में और भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रक्रिया यानी कि बहुत ही महत्वपूर्ण परिभाषा शामिल कर दे रहा हूँ। जो भी कार्य व्यक्ति को, ध्यान सुनेंगे, जो भी कार्य व्यक्ति को नवीन अनुभव एवं नवीन ज्ञान प्रदान करता है वह शिक्षा है, ठीक है, वो शिक्षा प्राप्त है। यानी कि मान लीजिए कोई इंसान है, वो कोई काम करने जा रहा है, ठीक है, तो उसको क्या होगा, अनुभव ही होगा ना, कोई भाई अनुभव लेगा, उसके बारे में जानकारी होगी कि हाँ ये काम हम फर्स्ट बार कर रहे हैं तो उसमें कुछ गलतियां होंगी, कुछ सही होगा, तो उसको एक्सपीरियंस मिलेगा, अनुभव मिलेगा। तो वो अनुभव क्या है, वो एक प्रकार की शिक्षा ही तो है, उसको ज्ञान ही तो मिल रहा है, ठीक है। और कई चीज़ें होती है, कभी-कभी मान लो कोई वो नया सब्जेक्ट पढ़ता है, ठीक है, कोई नई चीज़ देखता है, ठीक है, तो वो एक प्रकार की मान लीजिए कोई बुक हो गई, वो आपने कभी देखी ना हो, या फिर आपके पास कोई ऐसी मटेरियल है ऑनलाइन, ठीक है, उसने उसको आपने देखा, पढ़ाई से संबंधित है, तो एक प्रकार की नई शिक्षा हो गई, ठीक है, नया ज्ञान हो गया, उसी को प्राप्त करना ही शिक्षा है, ठीक। यानी कि नवीन अनुभव, यानी कि नया अनुभव और नया ज्ञान प्राप्त करना ही शिक्षा है। क्लियर? और सीखने और सिखाने की प्रक्रिया को भी शिक्षा कहते हैं। क्लियर? डाउट जरा से भी नहीं रहना चाहिए। अगला प्रश्न है कि विद्या से आप क्या समझते हैं भैया? तो विद्या के बारे में जानते हैं। तो विद्या का जो अर्थ होता है सामान्य, वो होता है ज्ञान। क्या होता है? ज्ञान। और शिक्षा भी कहा जाता है और अवगम भी कहा जाता है, ठीक है। तो विद्या का जो अर्थ है वो शिक्षा, ज्ञान और अवगम है। और एक मैं आपको जो हमारे बहुत ही पॉपुलर हमारे राष्ट्र नेता हैं, उनके अनुसार इसकी परिभाषा है, जैसे कि महर्षि दयानंद सरस्वती। इन्होंने कहा है कि जिससे पदार्थों के यथार्थ स्वरूप का ज्ञान हो, यानी कि कोई पदार्थ है, कोई चीज है, उस चीज के बारे में यथार्थ, यथार्थ का मतलब जैसे का तैसे का ज्ञान, मतलब जैसा है उसी तरह उसका, उसी मतलब कि जो चीज जैसी है सेम उसी तरह हो, ठीक है, उसी को हम यथार्थ कहते हैं। और स्वरूप का मतलब आप लोग जानते हैं, स्वरूप का मतलब होता है किसी व्यक्ति या फिर कोई वस्तु है, उसके बाहरी आकार जो है, या फिर उसका जो बाहरी आकार है या फिर बाहरी संरचना है, उसका बाहरी बनावट है, जिससे उस व्यक्ति या उस व्यक्ति की या फिर वस्तु के बारे में पता चलता है, उसे ही हम स्वरूप कहते हैं। तो कहने का तात्पर्य ये है कि कोई भी पदार्थ है वो जैसा का तैसा है, उसी तरह उसका बनावट, ठीक है, उसी के बारे में वो जैसा बनावट है, जैसे उसकी आकृति है, उसी के बारे में, ठीक है, उस व्यक्ति के बारे में उसी रूप में, मतलब कि उसी तरह वो पता चले कि हाँ भाई जिस तरह है, जैसा है तैसा उसी तरह प्राप्त हो, उसको जानकारी मिले, ठीक है, का ज्ञान हो, उसे ही विद्या कहते हैं। तो सिंपल सा मतलब ये है कि जो भी पदार्थ जैसा है, जैसे भी बनावट है, सेम वैसे ही ही हो, उसको ही ज्ञान कहते हैं, ठीक है। उसके जो ज्ञान होता है किसी चीज़ के आकार आकृति का या फिर उसके बनावट का, उसी को हम विद्या कहते हैं। क्लियर? मतलब जो चीज़ जैसी है वैसे ही उसका ज्ञान प्राप्त हो, उसको हम विद्या कहेंगे। शिक्षण क्या है भैया? तो शिक्षण के बारे में जानते हैं, महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। तो शिक्षण का अर्थ होता है सिखाना, आप लोग जानते होंगे शिक्षण का अर्थ होता है सिखाना। क्लियर? ओके। शिक्षण एक त्रिआयामी प्रक्रिया है, यानी कि शिक्षण क्या है? शिक्षण का जो शाब्दिक अर्थ होता है होता है सिखाना, और शिक्षण एक त्रिआयामी प्रक्रिया है जिसमें शिक्षक यानी कि जो टीचर होते हैं और छात्र पाठ्यक्रम के माध्यम से, यानी कि जो आपका जो पुस्तक है, जो बुक है, उसका जो पाठ्यक्रम होता है, ठीक है, उसके माध्यम से अपनी प्राकृत का एहसास करते हैं, ठीक है, अर्थात किसी विषय वस्तु को माध्यम बनाकर हम शिक्षण को केवल विचारों का आदान प्रदान या शिक्षक और विद्यार्थी के बीच पारस्परिक अंतक्रिया जो होती है उसे हम शिक्षण कहते हैं, ठीक है। और एक और छोटी सी परिभाषा मैं आपको बता दे रहा हूँ, ध्यान सुनेंगे, जो कि महत्वपूर्ण आप लोगों के लिए भी है, ठीक है। यानी कहने का मतलब ये है यहाँ पर कि कोई मान लीजिए सब्जेक्ट है, ठीक है, उसको माध्यम बनाकर, ठीक है, उसको माध्यम बनाकर और उसके विचार को विद्यार्थी और शिक्षक के माध्यम, मतलब विद्यार्थी और शिक्षार्थी के माध्यम मतलब मध्य आदान प्रदान किया जाता है, ठीक है, वही प्रक्रिया होती है शिक्षण की, ठीक है। कुल मिला के शिक्षण का अर्थ सिखाना है, क्लियर। अगला प्रश्न है कि भाई शिक्षा के व्यावसायिक उद्देश्य से आप क्या समझते हैं, ठीक, शिक्षा के व्यावसायिक उद्देश्य से आप क्या समझते हैं, तो इसकी परिभाषा अलग-अलग है, लेकिन शिक्षा के व्यावसायिक उद्देश्य इस प्रकार लिखेंगे, जैसे कि नंबर एक पे लिख दीजिएगा, भारतीय अर्थव्यवस्था की उत्पादक क्षमता को बढ़ावा देना। ये है बिजनेस, यानी कि जो एजुकेशन बिजनेस के लिए यूज किया जाता है उसका उद्देश्य क्या है, ठीक है। तो शिक्षा के जो व्यवसायिक, व्यवसायिक मतलब आप लोग जानते हैं, ठीक है, बिजनेस एक तरीके से, ठीक है, ठीक है। तो मतलब व्यवसाय के लिए शिक्षा का मतलब यूज किया जाता है, तो उसके क्या-क्या उद्देश्य हैं, ठीक, वही बताना है। तो नंबर एक पे मैंने आपको बता ही दिया कि भारतीय अर्थव्यवस्था की उत्पादक क्षमता को बढ़ावा देना। दूसरा आप लोग लिख सकते हैं देश के नागरिकों के आर्थिक स्तर में सुधार करना। नंबर तीन पे आप लोग लिख दीजिएगा जनता को स्वरोजगार के अवसर प्रदान कर बेरोजगारी दूर करना। नंबर चार पे लिख दीजिएगा मानव संसाधनों का अधिकतम उपयोग करना। ये कुछ चार उद्देश्य आप लिख देंगे, पूरे नंबर मिल जाएंगे। क्लियर। अगला प्रश्न है कि सामाजिक विकास क्या है भैया, तो सामाजिक विकास से तात्पर्य है जन, जन मतलब लोग, ठीक है, लोग यानी कि जन संबंधों तथा ढांचे से है। सामाजिक विकास का जो तात्पर्य है वो जन यानी लोगों और ढांचे पे है जो किसी समाज को इस योग्य बनाती है, जो किसी समाज को इस योग्य बनाती है कि उसके सदस्यों की आवश्यकताओं को पूरा किया जा सके, ठीक है, उसको ही हम सामाजिक विकास कहेंगे। यानी कहने का मतलब ये है, ध्यान से सुनेंगे, यानी कोई भी समाज है, ठीक है, उसमें जो सदस्य रहते हैं, भाई समाज में लोग ही तो रहते हैं, हम लोग रहते हैं, ठीक है, तो किसी समाज में जो भी उस सदस्य रहते हैं, लोग रहते हैं, तो उनकी जो आवश्यकताएं हैं, उनकी जो नीड है, उनको पूरा किया जाता है, ठीक है, उसी प्रक्रिया को हम सामाजिक विकास कहेंगे। यानी कि भाई हमारी आवश्यकताएं ये है तो हमारे को ये मिल गया है, हमारी आवश्यकताएं भाई गाड़ी लेना तो हमारी वो पूरी हो गई, तो वो धीरे धीरे सामाजिक तरीके से विकास हो रहा है, ठीक है। ऐसे संबंध व ढांचे जो किसी समाज को अधिकतम आवश्यकता पूर्ति के योग्य बनाते हैं, मतलब कि ऐसे कुछ संबंध होते हैं, ऐसे जो ढांचे होते हैं, ठीक है, जो कोई भी समाज है, ठीक है, उसके अधिकतम यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा जो आवश्यकताएं हैं उसकी पूर्ति योग्य बनाता है सामाजिक विकास, ठीक है। तो सामाजिक विकास बहुत ही ज़रूरी है समाज में, ठीक है। एक तरीके से ये दिन प्रतिदिन सामाजिक विकास होता है तो दिन प्रतिदिन लोग अपने संसाधनों में विकसित करते हैं, मतलब कि अपने जो रहन सहन है, जो उनके मतलब कि फाइनेंशियल सिस्टम है उसको स्ट्रोंग करते हैं, ठीक है। और समाज का विकास कंटिन्यू जारी है और जारी भी रहना चाहिए, ठीक है। अब भाई एक प्रश्न है कि संस्कृति यानी कि कल्चर, जो रीति रिवाज होती है, ठीक है, तो इसका परिभाषा लिखना है कि संस्कृति किसी समाज में गहराई तक, कोई भी समाज है उसमें गहराई तक व्याप्त गुणों के समग्र स्वरूप का नाम है। यानी कि कोई भी समाज है उसमें अंदर तक, उसमें जो व्याप्त कुछ क्वालिटी होती है, ठीक है, उसके सभी स्वरूपों यानी कि सभी बनावटों का नाम है जो समाज को सोचने, विचारने और कार्य करने के स्वरूप में अंतर्निहित होता है, उसे ही हम संस्कृत कहते हैं, ठीक है। इसकी परिभाषा अलग-अलग विद्वानों द्वारा, अलग-अलग जो हमारे समाजशास्त्री हैं उनके द्वारा दी गई है। और संस्कृत जो है वो संस्कृत मानव द्वारा किया गया एक ऐसा आविष्कार है या नए तथ्य का ज्ञान है जो मनुष्य के लिए कल्याणकारी होता है, उसे ही हम संस्कृत कहते हैं। क्लियर? डाउट नहीं होगा फिलहाल, क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और आपको जानना भी जरूरी था और मैंने आपको क्लियर भी कर दिया। क्लियर? अब अगला प्रश्न आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है कि भाई मानवीय मूल्यों से आप क्या समझते हैं? तो मानवीय मूल्यों का मतलब होता है, जैसे कि मान लीजिए जिस भी समाज, ठीक है, जिस समाज में केवल पैसे की प्रधानता को ही जीवन का सब कुछ माना जा रहा हो, ऐसे समाज में मूल्य शब्द का प्रयोग पहले तो इन अर्थों में हो रहा है, जैसे कि कीमत, दाम, भाव आदि, या सब किसी वस्तु की लेन देन में ही प्रयुक्त होते हैं जिनका आचरण से कोई संबंध नहीं है। तब बात यह उठती है कि वह कौन सी चीज़ है जिसे मानव मूल्य कहा जाए। इसके लिए हम कहेंगे कि जिनके सहारे मनुष्य का पूरा जीवन पवित्र होकर सजता संवरता है, ऐसे आचरणीय सूत्र की, ऐसे आचरणीय सूत्र ही मानव मूल्य हो सकते हैं। ठीक है, क्लियर? I hope clear हो गया होगा। और महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद करके जरूर जाइएगा, तैयार करके जरूर जाएगा, परीक्षा में जरूर आएगा। अगला है कि गुरु की अवधारणा के बारे में बताइए, गुरु की अवधारणा क्या है?
तो सिंपल सा इसका अर्थ आप लिखिएगा कि गुरु वह है जो ज्ञान दे, यानी कि गुरु वही है जो ज्ञान दे। संस्कृत भाषा के इस शब्द का अर्थ शिक्षक और उस्ताद से लगाया जाता है, यानी कि जो गुरु है इसका जो अर्थ है संस्कृत भाषा के इस अर्थ से, मतलब कि इस शब्द से, या फिर इस शब्द का अर्थ इस प्रकार लगाया जाता है, जैसे कि मान लीजिए गुरु का, ठीक है, कि शिक्षक है, उस्ताद है, इन सबसे लगाया जाता है। इस आधार पर व्यक्ति का पहला गुरु माता पिता को माना जाता है और दूसरा गुरु शिक्षक होता है जो अक्षर ज्ञान करवाता है। क्लियर? तो सिंपल सा अर्थ लिखेंगे कि गुरु वह है जो ज्ञान दे, ठीक है, और व्यक्ति का पहला गुरु माता पिता को माना जाता है और दूसरा गुरु शिक्षक होता है। ठीक, क्लियर? चलिए अगला प्रश्न है भाई, ये दो नंबर के क्वेश्चन है तो इतना ही लिखेंगे तब भी आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, क्योंकि आपको पचासी शब्दों में लिखना है, ठीक है, दो ही नंबर मिलेंगे। अब प्रश्न ये है कि शिक्षा के अभिकरण से आपका क्या अभिप्राय है? तो शिक्षा के दो मुख्य अभिकरण हैं, ठीक है, हालांकि हैं कई सारे जो कि मैं आपको बताऊंगा, लेकिन जो मेन दो माने गए हैं वो है, पहला तो घर है, दो अभिकरण है, नंबर एक पे घर को रखा गया, दूसरे नंबर पर विद्यालय को रखा गया है, ठीक है। घर शिक्षा का मुख्यतम अनौपचारिक अभिकरण है, जो घर है वो शिक्षा का मुख्य अनौपचारिक अभिकरण है, इसलिए परिवार को बच्चे की प्रथम पाठशाला एवं माता पिता को बच्चे का प्रथम गुरु कहा जाता है, ठीक है, क्लियर। विद्यालय शिक्षा का मुख्यतम औपचारिक अभिकरण है, जहां बच्चे परिवार के बाद जाकर शिक्षा प्राप्त करते हैं। तो दोनों की मतलब अभिकरण कितने प्रकार के मेन जो हैं वो दो हैं, ठीक है, और दोनों के बारे में मैंने आपको बता दिया। अब हम बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि औपचारिक शिक्षा क्या है भैया, ठीक है, हालांकि और थोड़ी मैं आपको ये भी बता दे रहा हूँ, शिक्षा के अन्य अभिकरण कौन कौन से, मेन तो दो हैं, उसके अलावा भी हैं, ठीक है, जो कि मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है, जो कि ये भी महत्वपूर्ण है। पहला तो आपका परिवार हो गया, ठीक है, दो नंबर पे आप लोग लिख सकते हैं विद्यालय, नंबर तीन पे लिख सकते हैं समुदाय, नंबर चार पे लिख सकते हैं, ठीक है, राज्य, और तीसरा लिखते हैं मीडिया, ठीक है, आदि में वर्गीकृत किया गया है जो शिक्षा का अभिकरण है इसको। क्लियर। अगला क्वेश्चन है कि औपचारिक शिक्षा क्या है भैया? तो औपचारिक शिक्षा वह है जो निश्चित स्थान पर, यानी कि औपचारिक शिक्षा का मतलब ये होता है कि जो निश्चित स्थान पर, मान लीजिए कि एक निश्चित स्थान है ये आपके शहर में, ठीक है, एक निश्चित स्थान है, ठीक है, निश्चित स्थान है, निश्चित लोग, निश्चित लोगों द्वारा प्रदान की जाती है, ठीक है, मतलब कि निश्चित स्थान पे निश्चित लोगों द्वारा प्रदान की जाती है शिक्षा। इसमें पाठ्यक्रम, विषय तथा समय भी पूर्व निश्चित, ठीक है, पूर्व निश्चित होता है, ठीक है। इस शिक्षा का मुख्य स्थान विद्यालय परिसर है। इसके अतिरिक्त पुस्तकालय, चित्र भवन, चर्च, ये औपचारिक शिक्षा के साधन हैं। तो कहने का मतलब ये है कि औपचारिक शिक्षा वह है जो निश्चित स्थान पर निश्चित लोगों द्वारा प्रदान की जाती है, ठीक है। इसमें पाठ्यक्रम भी सीमित होता है, पहले से निर्धारित होता है, ठीक है, और विषय भी पहले से ही निर्धारित होता है। जैसे कि आप मान लीजिए बीए में है तो एडमिशन लेने से पहले आपको पता चल जाएगा ना, तो आपने बताया होगा कि हमें हिंदी चाहिए, सोशोलॉजी चाहिए, एजुकेशन चाहिए, जो आप सब्जेक्ट बताएँगे, ठीक है, वही आपके एडमिशन में वहाँ पर लिखेंगे ना। बाद में जब एडमिशन हो जाएगा तो आपकी क्लास वही की चलेगी ना, किसी चीज़ की चलेगी जो आपने सब्जेक्ट सिलेक्ट किए हैं, हिंदी, सोशोलॉजी या फिर एजुकेशन, जो भी आपने सिलेक्ट किया, ठीक है, तो वही की आपकी क्लास चलेगी और उसी के टीचर आएँगे हिंदी और सोशोलॉजी और एजुकेशन के, ठीक है। और एक निश्चित स्थान होगा आपका विद्यालय होगा, ठीक है, और उसमें विषय भी निश्चित, मतलब कि आपका जो पाठ्यक्रम है वो भी निश्चित है, हाँ भाई हिंदी में क्या क्या पढ़ाया जाएगा, कबीरदास तुलसीदास, वो भी निश्चित ही है, ठीक है। तो ये पहले से ही निश्चित किया जाता है और निश्चित लोगों द्वारा प्रोवाइड किया जाता है। निश्चित लोगों का मतलब ये होगा कि भाई जो जिस सब्जेक्ट का टीचर है वही तो पढ़ाएगा ना, क्लियर। और इसके जो मुख्य स्थान है वो है विद्यालय में ये काम किया जाता है, ठीक है, पुस्तकालय में किया जाता है, ये सारे इसके मुख्य उदाहरण हैं, ठीक है, और शिक्षा के साधन हैं, क्लियर। अब अति लघुत्तरीय प्रश्न समाप्त होते हैं, अब आ जाएँगे हम खंडबा की ओर। इसमें आपको लघुत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। लघुत्तरीय में आपको पहला प्रश्न जो है वो टॉप लेवल का है कि प्राचीन भारतीय ज्ञान परंपरा पर प्रकाश डालिए। ये क्वेश्चन कभी कदार आता है तो आप इसको तैयार कर लेंगे तो बेटर ही रहेगा। प्राचीन भारतीय ज्ञान परंपरा के बारे में कि ठीक है कि पहले जो ज्ञान है उसकी रीति रिवाज क्या थी, सिस्टम क्या था, परंपरा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि क्या आप इस बात से सहमत हैं कि ज्ञान द्वारा ही जीवन पर पथ मिलता है? ये प्रश्न इंक्लूड कर दीजिएगा, कभी आता कभी नहीं आता। शिक्षा के घटक कौन कौन से तैयार कर लीजिएगा, श्योर गारंटी दे रहा हूँ अभी से आप लोग को मैंने बता रखा है कि आप नोटबुक लेकर बैठ जाइएगा, ये प्रश्न आएगा तय है। अगला प्रश्न है शिक्षा के मुख्य उद्देश्य, इसको भी आप लोग नोटबुक में लिख लीजिए अपने कॉपी में, ये प्रश्न आएगा तय, हंड्रेड परसेंट श्योर है, क्लियर। अगला प्रश्न है कि छात्रों में कौशल विकास के लिए शिक्षा कैसे सहायक होती है? ये न्यू टाइप का क्वेश्चन है, ये भी परीक्षा में आने की नाइन्टी परसेंट उम्मीद है, इसको भी तैयार कर लीजिएगा। कौशल विकास का मतलब ये होगा कि आपको जटिल से जटिल काम आसानी से कर देना, ठीक है, कम समय में कर देना। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है कि शिक्षा के द्वारा संवैधानिक मूल्यों का विकास कैसे संभव, इसको नोट कर लीजिएगा, ये भी आएगा। अगला प्रश्न है कि शिक्षा के अनौपचारिक अभिकरण से आप क्या अभिप्राय है, इसके बारे में बताइए, ये भी महत्वपूर्ण, इसको भी तैयार कर लीजिएगा, क्लियर। अगला प्रश्न है कि भारत में उच्च शिक्षा यानी कि जिसमें आप पढ़ रहे हैं उच्च शिक्षा B A B S C B com, ठीक है, ये उच्च शिक्षा हो गई, इसके बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा और ये क्वेश्चन आने की उम्मीद है। अब आ जाएँगे हम दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। दीर्घ उत्तरीय में सिर्फ और सिर्फ दो प्रश्नों के उत्तर देने होते हैं, ठीक है। प्रति प्रश्न के लिए आपको दस नंबर दिए जाएँगे और प्रति प्रश्न का उत्तर पाँच सौ शब्दों में देना होता है, ठीक है। चलिए, तो पहला ही प्रश्न है कि यूनेस्को क्या है, भारत में शिक्षा के लिए यूनेस्को किस प्रकार सहायक है। ये प्रश्न अस्सी परसेंट उम्मीद है आने के लिए, तो आप तैयार कर लेंगे तो बेटर ही रहेगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि नैक, जिसको एन ए सी सी के बोलते हैं, ठीक है, तो ये उच्च शिक्षा के लिए इसके कार्य क्या हैं, ये कभी कदार आता है तो आप इसे पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं।
अगला प्रश्न है कि उच्च शिक्षा की अवधारणा, टॉप लेवल का क्वेश्चन आएगा ही आएगा, क्लियर। अगला है कि संस्कृत क्या है और सांस्कृतिक धरोहर के स्थानांतरण में शिक्षा की भूमिका, ये प्रश्न तो तय ही आएगा। बाकी आप लोग भाई संस्कृत से जुड़ा ये क्वेश्चन आएगा, वो चाहे आपके अति में आए, चाहे लघु में आए, चाहे दीर्घ में आए, तो कुल मिला के प्रश्न तय है, आएगा ही आएगा, तो तैयार कर लेंगे तो बहुत ही प्लस पॉइंट रहेगा। तो ये पूरा का पूरा मॉडल पेपर यहाँ पर समाप्त होता है और ये पूरा का पूरा मॉडल पेपर जो भी छात्र चाहते हो हमें मैसेज कर दीजिएगा व्हाट्सएप पे, हम प्रोवाइड करा देंगे। जय हिंद।